Hello guys, welcome you all in a daily current affairs session. In today's session we will going to discuss 20th May 2021 current affairs. तो गाइस कुछ दिनों से मेरी तबीयत सही नहीं थी, इस वजह से मैं क्लास ले नहीं पा रहा था, बट अब मैं आपकी क्लासेस प्रॉपर लूंगा। तो जो Current Affairs हमारी पिछले दिनों की छूटी हुई है वो मैं आने वाले सेशन में आपकी सारी की सारी कवर करा दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या हमारे लिए आज की इंपॉर्टेंट न्यूज है। तो पहले हम नेशनल न्यूज को कवर करेंगे। नेशनल न्यूज में पहले हम देखने वाले हैं कि अभी पंजाब के जो सीएम हैं, जिनका नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, याद रख लेना नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। पंजाब के सीएम का नाम क्या है? कैप्टन अमरिंदर सिंह। उन्होंने ईद के मौके पे मुस्लिम कम्युनिटी को, मुस्लिम कम्युनिटी पंजाब में जो मुस्लिम कम्युनिटी है उन्हें एक गिफ्ट दिया है। गिफ्ट क्या दिया है कि एक मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है पंजाब में जिसका नाम है मालरकोटला, उसे एज अ नया डिस्ट्रिक्ट घोषित कर दिया। ठीक है, उसे एज अ नया डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया। तो आइए पढ़ लेते हैं। Punjab Chief Minister Amarinder Singh announced the creation of new district of Malerkotla, carving the state only Muslim majority town from Sangrur district. तो पंजाब का एक जो सांगरूर डिस्ट्रिक्ट है, उस सांगरूर डिस्ट्रिक्ट में, में अगर बात करें मालरकोटला भी आता था, बट मालरकोटला को अब एज अ पूरा फुल फ्लेज डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर कर दिया गया है, जो एज अ जो एक मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है। According to Malerkotla, which is 35 kilometer from Sangrur district headquarter, a district status was a pre-poll promise by the Congress. तो कांग्रेस ने पहले ही प्रॉमिस कर रखा था कि अगर पंजाब गवर्नमेंट, पंजाब में कांग्रेस गवर्नमेंट आएगी तो वो वहां पर अगर बात करें उन्हें as a full fledge Malerkotla को as a Muslim dominated district घोषित कर देगी। ठीक है, तो पेपर में क्वेश्चन यही बन सकता है कि पंजाब के जो सीएम है वो कौन है। सीएम से क्वेश्चन आते ही आते हैं पेपर में। फिर अभी हाल ही में पंजाब ने किस किसे एज अ नया डिस्ट्रिक्ट घोषित किया है, तो मालरकोटला को एज अ नया डिस्ट्रिक्ट घोषित किया है। और वो जो मालर जो मालरकोटला जो डिस्ट्रिक्ट है कहाँ से निकला है? सांगरूर डिस्ट्रिक्ट से निकला है। ठीक है, पंजाब के गवर्नर कौन है? पंजाब के जो गवर्नर हैं उनका नाम है वीपी सिंह बदनौर। क्या नाम है? VP Singh Badnore is the governor of Punjab. Okay, next, Himachal Pradesh. Himachal Pradesh government ने अनाउंस किया है AYUSH department launch state wise wellness programme Ayush Ghar Dwar. तो हिमाचल प्रदेश की जो गवर्नमेंट है उन्होंने एक हेल्थ रिलेटेड इनिशिएटिव लॉन्च किया है आयुष डिपार्टमेंट के अंदर, और उस आयुष डिपार्टमेंट के अंदर जो हेल्थ रिलेटेड इनिशिएटिव है उसका नाम है आयुष घर द्वार। तो आयुष की अगर बात करें तो आयुष अगर बात करें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा एक प्रोग्राम रन होता है, 1995 से प्रोग्राम रन हो रहा है, 1995 से प्रोग्राम रन हो रहा है। इसके साथ जनरली जो हेल्थ बीइंग होती है लोगों की उस पर फोकस किया जाता है, जो जनरल हेल्थ बीइंग होती है। अगर बात करें आयुष का फुल फॉर्म भी है, आयुष के फुल फॉर्म की अगर बात करें तो A for Ayurveda, Y for yoga, U for Unani, S for Siddhi and H for होम्योपैथी। ठीक है, तो जनरली अगर बात करें जो बेसिक हमारी अगर बात करें नेचुरल ट्रीटमेंट होते हैं उस पर फोकस किया जाता है, जैसे योगा है, आयुर्वेदा है, बेसिक आपकी डाइट है, उसके बेसिस पे आपकी वेलबींग पे ध्यान रखा जाता है। तो हिमाचल प्रदेश के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्होंने इस स्कीम को लॉन्च किया। आइए थोड़ा स्कीम को डिटेल में पढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। In Himachal Pradesh Ayush division launch a state wide wellness programme Ayush Ghar Dwar for COVID nineteen sufferers in Solan district. तो सोलन डिस्ट्रिक्ट में इस योजना को लॉन्च किया। तो अगर क्वेश्चन बनेगा तो पहला यही बनेगा कि हिमाचल प्रदेश में हाल ही में जो उनके स्वास्थ्य मंत्री हैं उन्होंने कौन सी हेल्थ रिलेटेड स्कीम लॉन्च करी है, तो आयुष घर द्वार लॉन्च की है। आयुष घर द्वार जो स्कीम है ये कहाँ पर लॉन्च की है, सोलन डिस्ट्रिक्ट में की है। तो आयुष मैंने बताया एक general wellbeing health scheme होती है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा रन की जा रही होती है, जो बेसिक आपको हेल्थ की गाइडलाइन प्रोवाइड कर रही होती है। ठीक है ना, कि आपको अपने हाथ साफ रखने हैं, आपको दो गज की दूरी बना के रखनी है, आपको एक मतलब एक हेल्दी डाइट फॉलो करनी है, एक हेल्दी एनवायरनमेंट को फॉलो करना, उस तरीके की ये इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाता है। ना अब इस इनिशिएटिव की बात कर लेते हैं, तो कहां पर ये लॉन्च हुई, सोलन डिस्ट्रिक्ट में हुई है। The initiative aim to offer holistic healthcare strategy by way of Ayush to make sure not solely bodily but in addition psychological, social and religious well-being to COVID sufferers by a way of Ayush. तो यहाँ पे अगर बात करें जो भी कोविड पेशेंट्स हैं उनसे अगर बात करें डायरेक्ट कांटेक्ट किया जाएगा, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू कांटेक्ट किया जाएगा, या अगर बात करें उनसे किसी भी तरीके से कांटेक्ट रखने की कोशिश की जाएगी कि अगर बात करें उनका सोशल कनेक्शन बना रहा है, साइकोलॉजिकली अगर बात करें फिट रहें, लोनलीनेस फील ना करें, डिप्रेशन में ना जाएं, तो बहुत सारी चीजें एक ठीक है। तो मतलब एक साइकोलॉजिकल अगर बात करें सोशल रिलीजियस लेवल पे उन्होंने बोला कि योगा पे फोकस किया जाए, अपने अंदर झांका जाए, ये जो टाइम पीरियड है अगर आप क्वारंटाइन हो रहे हो, आपको आइसोलेट किया जा रहा है, तो आपको पूरा फोकस अपनी लाइफ पे या अपने अपने आप को ही वहां पे टाइम दो। तो इस तरीके की अगर बात करें ये स्टेटमेंट वहां के जो हेल्थ मिनिस्टर उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू बोले। ठीक है ना, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई थी जहां पर अगर बात करें जो कोविड पेशेंट है उनसे अगर बात करें डायरेक्ट ही जो वहां के हेल्थ मिनिस्टर हैं उन्होंने बात की थी। The Ayush Ghar Dwar programme is being launch by Ayush Vibhag Himachal Pradesh in collaboration with art work of dwelling group. तो I hope आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा माइंड में कि क्या क्वेश्चन बन सकते हैं कि प्रोग्राम कौन सा लॉन्च किया, आयुष घर द्वार, और कहां पर किया, सोलन डिस्ट्रिक्ट में। आयुष का फुल फॉर्म भी आई होप आप लोगों को अच्छे से याद हो गया होगा, बहुत सिंपल है, आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धि और होम्योपैथी। हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो कैपिटल शिमला है, गवर्नर बंदरू दत्ते दत्तात्रेय हैं, Bandaru Dattatreya the governor of Himachal Pradesh and chief minister of Himachal Pradesh is जयराम ठाकुर। जयराम ठाकुर अगर बात करें हिमाचल प्रदेश के सीएम हैं। अगली news, Reliance Jio offer free talk time for Jio phone users. तो जो जियो, जिनके पास जियो फोन है ना, जो रिलायंस ने जियो फोन लॉन्च किया था, अगर हम वो जियो फोन यूज करते हैं तो वहां पे रिलायंस हमें फ्री टॉक टाइम प्रोवाइड कर रहा है उस जियो फोन में, ठीक है ना, during Covid pandemic. Reliance Jio said it is working with Reliance Foundation to provide 300 free minutes of outgoing call per month. Reliance Foundation अगर बात करें तो एनजीओ है, ये एक एनजीओ है किसका, रिलायंस ग्रुप का ही, ठीक है। तो वो एनजीओ अगर बात करें 300 free minute outgoing call per month provide करेगा, ठीक है ना, which amount to 10 minute per day for the entire period of pandemic, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर बात करें कोविड पेंडेमिक में जो जियो फोन यूजर्स हैं उन्हें ये फैसिलिटी प्रोवाइड की जा रही है रिलायंस द्वारा। अगली न्यूज, ट्राई। ट्राई पता ही होगा, telecom regulatory authority of India, ये क्वेश्चन भी आता है। ट्राई अभी न्यूज में है, तो ट्राई अगर बात करें टेलीकॉम रेगुलेटरी बॉडी है जो जनरली जितनी भी जो टेलीकॉम कंपनीज हैं उन्हें स्पेक्ट्रम यानी लाइसेंस प्रोवाइड करता है टेलीकम्युनिकेशन के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर बात करें ट्राई एक रेगुलेटरी बॉडी है, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ठीक है। 1997 में ये स्टैब्लिश हुई थी और फुल फॉर्म मैंने बताई है कि क्या है, telecom regulatory authority of India. अब ये न्यूज में क्यों है देख लेते हैं। TRAI reported Jio tops in 4G download speed and Vodafone in upload in April. April month में अगर बात करें तो जो डाउनलोड स्पीड में जो टॉप किया है वो जियो ने किया। 4G download जो स्पीड रही है, अगर हम जियो से कोई भी चीज़ डाउनलोड कर रहे हैं तो काफ़ी तेज़ी से वो चीज़ डाउनलोड होती है। अगर हम वोडाफोन के नेट से कोई चीज़ अपलोड कर रहे हैं तो वो काफ़ी तेज़ी से अपलोड होती है। तो ये ट्राई ने यहाँ पर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी है, ठीक है। तो पेपर से क्वेश्चन यही बन सकता है कि अभी हाल ही में जो टॉप किया है ट्राई की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग डाउनलोड स्पीड में वो किसने किया, जियो ने, और अपलोड स्पीड में किसने टॉप किया, वोडाफोन ने किया, ठीक है। ये एम बी एम बी ये सब याद करने की इतनी आवश्यकता नहीं है। बाकी ट्राई का हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यू दिल्ली, स्टैब्लिश 1997 में हुआ। और ट्राई के जो चेयरपर्सन है ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके जो चेयरपर्सन है उनका नाम है राम सेवक शर्मा, राम सेवक शर्मा। तो ये नाम भी इंपॉर्टेंट है। तो जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं आपको यहाँ बताता जा रहा हूँ, ठीक है। Next, DRDO develop an oxy care system for soldier. तो हमारे सोल्जर्स के लिए एक ऑक्सी केयर सिस्टम डेवलप किया है डीआरडीओ ने। डीआरडीओ का फुल फॉर्म सबको पता ही है, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। तो आइए देख लेते हैं क्या न्यूज है। DRDO developed oxy care system for soldiers which is use in high altitude area where oxygen level drops will now be use for Covid patient. तो यहाँ पे अगर बात करें एक ऑक्सी केयर सिस्टम डेवलप किया गया है, किसके लिए? सोल्जर्स के लिए, ठीक है ना। अब वही जो ऑक्सी केयर सिस्टम है वो यहाँ पे अगर बात करें जो कोविड पेशेंट्स हैं उनके लिए भी यूज किया जा रहा है। A total of one lakh fifty thousand unit worth rupees three twenty two crore will be purchased under PM fund. Oxycare is a SpO2 based oxygen supply system which regulate oxygen that is administered to patient based on sense SpO2 level. The Ministry of Defense stated that PM Care Fund has accorded sanction for procurement of uh, डेढ़ lakh one lakh fifty thousand unit of oxygen care system developed by Defense Research Development Organization at a cost of 322.5 crore. तो यहाँ पे अगर बात करें जो ऑक्सीकेयर सिस्टम सोल्जर्स के लिए डेवलप किया डीआरडीओ ने, उन्हें उसे कोविड पेशेंट्स के लिए यहाँ पर यूज किया जाएगा। जनरली ये ऑक्सीकेयर सिस्टम जो है वो सोल्जर्स जो हाई ऑल्टीट्यूड में होते हैं उनके लिए ये डेवलप किया जाता है, बट अब यही ऑक्सीकेयर जो सिस्टम है ये कोविड पेशेंट्स के लिए भी यूज किया जाएगा। और इसके लिए अगर बात करें पीएम केयर फंड से अगर बात करें 322 करोड़ रुपए निकाले जाएंगे और डेढ़ लाख यूनिट परचेज की जाएंगे, ठीक है। देन अगर बात करें और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? डीआरडीओ का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है, ओके। एंड देन अगर बात करें डीआरडीओ के हेड कौन है, आई होप आप सबको पता होगा डीआरडीओ के हेड कौन है। डीआरडीओ के हेड का नाम है G Satish Reddy. G G Satish Reddy is the head of DRDO. Okay, next अब हम कवर करेंगे इंटरनेशनल न्यूज। तो ये अभी तक हमने नेशनल न्यूज कवर कर ली और उससे क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी हमने कवर कर लिए। अब हम कवर करेंगे इंटरनेशनल न्यूज। तो इंटरनेशनल न्यूज की अगर बात करें तो पेरिस सिटी काउंसिल ने प्लान किया है to to reduce car traffic in centre of French capital by 2022। तो पेरिस सिटी काउंसिल है, उन्होंने सिंपल सा यहाँ स्टेटमेंट हमें अपने दिमाग में छाप लेना है कि पेरिस सिटी काउंसिल ने अनाउंस किया है कि 2022 तक वो कार का जो ट्रैफिक है उसे रिड्यूस कर देंगे। क्वेश्चन भी ये बनेगा कि पेरिस सिटी काउंसिल ने अभी हाल ही में कार ट्रैफिक को रिड्यूस करने का जो टारगेट रखा है वो कब तक का रखा है, यानी कब तक वो ट्रैफिक जो ट्रैफिक सिचुएशन है उसे वहां पे कंट्रोल कर लेंगे, तो 2022 तक। तो ये एक इंटरनेशनल न्यूज़ है, पता होनी चाहिए। देन अगर बात करें आपसे फ्रांस से क्वेश्चन बन सकता है, फ्रांस के स्टैटिक पॉइंट से कि फ्रांस की कैपिटल क्या है। फ्रांस की कैपिटल पेरिस है। फ्रांस की करेंसी क्या है, यूरो है। और फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम क्या है, एमैनुअल मैक्रॉन। क्या नाम है, एमैनुअल मैक्रॉन। देन अब हम बात कर लेते हैं बैंकिंग और फाइनेंस न्यूज की। बैंकिंग एंड फाइनेंस न्यूज में अगर देखें तो पहली न्यूज ये है कि ADB record totally USD 3.92 billion loan to India in 2022। तो यहाँ पे अगर बात करें एडीबी ने अनाउंस किया है कि एडीबी, एडीबी आप लोगों ने सुना होगा, एक इंटरनेशनल बैंक है जिसका फुल फॉर्म है Asian Development Bank. Asian Development Bank ने भारत को 2020 में 3.92 बिलियन यूएस डॉलर का लोन प्रोवाइड किया। तो ये काफी बड़ी अमाउंट है। तो उन्होंने एक तरीके से यहाँ पे अनाउंस किया कि 2020 में हमने इतना लोन दिया है। तो पेपर में क्वेश्चन बन सकता है कि 2020 में एडीबी ने कितना लोन प्रोवाइड किया इंडिया को, तो यूएसडी 3.92 बिलियन। तो ये आपको फिगर याद रखना इंपॉर्टेंट है। और क्या इसके से रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट है देख लेते हैं, मतलब क्या और डिटेल दी गई है उसमें हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं। तो ADB stated that it has committed a record of 3.92 billion in sovereign loan for 13 project. हाँ, ये भी इंपॉर्टेंट है कि कितने प्रोजेक्ट्स के लिए, 13 प्रोजेक्ट्स के लिए यहाँ पे लोन दिया गया है इंडिया को 2020 में। ठीक है, 2020 में 13 प्रोजेक्ट्स के लिए इंडिया ने 3.92 बिलियन का लोन लिया है, including USD 1.8 billion in COVID 19 related project to support the government pandemic response. और इसी में अगर बात करें कोविड नाइनटीन, ये 3.92 में ही अगर बात करें तो 1.8 बिलियन के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो आपके कोविड रिलेटेड ही हैं। ADB also approved financing to help government improve equitable access comprehensive primary health care in urban areas. तो बस खाली आपको फिगर याद रखना है कि 13 प्रोजेक्ट्स के लिए इंडिया ने 2020 में यूएसडी 3.92 बिलियन का लोन लिया है, किससे? एडीबी से। एडीबी का फुल फॉर्म बताइए, Asian Development Bank, headquarter Manila, Philippines, अच्छे से दिमाग में याद रख लेना है। और प्रेसिडेंट कौन है एडीबी के? Masatsugu Asakawa. Who is the president? Masatsugu Asakawa. ये जनवरी 2020 में ही बने थे, ठीक है। देन अगली न्यूज है World Bank extend USD 80.5 million to Sri Lanka. तो वर्ल्ड बैंक ने अगर बात करें 80.5 मिलियन का लोन प्रोवाइड किया, एक्सटेंड कर दिया लोन, जो कि जो अमाउंट है एक्सटेंड कर दिया किसके लिए? श्रीलंका के लिए। देखते हैं कि क्या है न्यूज, पूरी कंप्लीट करते हैं। The World Bank World Bank extend USD 80.5 million to Sri Lanka for its COVID-19 vaccination drive. This useful timely resource will help us ensure equitable vaccine deployment among the eligible population of Sri Lanka. ये वहाँ के हेल्थ मिनिस्टर जो हैं, उनके हेल्थ मिनिस्टर का नाम क्या है? पवित्र वानी वानी अराची, ठीक है, पवित्र वानी अराची, ठीक है। उन्होंने ये डिक्लेयर किया है कि कोविड नाइनटीन में वैक्सीनेशन के लिए वर्ल्ड बैंक यूएसडी 80.5 मिलियन का लोन प्रोवाइड कर रही है श्रीलंका को, सिर्फ वैक्सीनेशन के लिए। Sri Lanka has far so far inoculated 1.1 million people with the first dose of the coronavirus vaccine, of whom 2,44,000 have been given the second dose. तो यहाँ पे अगर बात करें वहाँ के 1.1 मिलियन लोगों को फर्स्ट डोज लग चुकी है और जिसमें से अगर बात करें 2,44,000 लोगों को सेकंड डोज भी लग चुकी है। तो यहाँ पे वर्ल्ड बैंक ने वैक्सीनेशन के लिए डॉलर 80.5 मिलियन प्रोवाइड किया है किसे? श्रीलंका को। तो पेपर में ये फिगर पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं फिगर। तो जो भी वही बात है, मैंने आप लोगों को बताया कि लास्ट 3 टू 4 मंथ्स की आपका पेपर जब भी हो उस पेपर की डेट से, ठीक है ना, जो भी मेंस का पेपर हो उसके उसकी डेट से तीन से चार मंथ पहले की जो भी Current Affairs है उसे हमें अच्छे से करना होता है और उस इवेंट में जो भी फिगर अनाउंस हो रहे हैं और जो भी अमाउंट अनाउंस हो रही है उन्हें हमें याद रखना पड़ता है। तो आपको ये याद रखना पड़ेगा अपने आने वाले एग्जाम्स के लिए। श्रीलंका की अगर बात करें तो श्रीलंका के जो पीएम है, प्रधानमंत्री हैं, उनका नाम क्या है? उनका नाम है राजापक्षे, अ, अ, उनका नाम है महिंदा राज, महिंदा राजपक्षे। क्या नाम है? महिंदा, महेंद्र राजापक्षे, ठीक है। और अगर बात करें वहाँ के प्रेसिडेंट का नाम क्या है, वहाँ के प्रेसिडेंट का नाम है गोटाबया राजापक्षे, ठीक है ना, गोटाबया राजापक्षे। तो ये दोनों ही क्या है, भाई भाई हैं, दोनों ही क्या है, भाई भाई हैं। आपको याद रखना है दोनों ही राजापक्षे हैं। एक महिंद्रा महिंद्रा महिंदा राजापक्षा, महिंद्रा नहीं महिंदा राजापक्षा है, और एक है गोटाबया राजापक्षा, ठीक है। ये नाम आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। देन हाँ, तो वर्ल्ड बैंक की अगर बात करें, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में है। आ, ये पेपर में क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। Parent organisation World Bank group है और वर्ल्ड बैंक के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम क्या है? David Malpass. Next, Groww. Groww एक अगर बात करें, एक हम बोल सकते हैं ब्रोकिंग फर्म है। एक क्या है? ब्रोकिंग फर्म। ब्रोकिंग फर्म क्या है? एक स्टॉक एक्सचेंज की ब्रोकिंग फर्म है। जैसे क्या होता है, आप लोगों ने स्टॉक एक्सचेंज के बारे में सुना होगा, तो लोग स्टॉक एक्सचेंज में पैसा लगाते हैं। स्टॉक एक्सचेंज मतलब शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं। तो शेयर मार्केट में पैसा लगाने के लिए अगर हम बात करें, आपको क्या चाहिए होता है? एक डीमैट अकाउंट चाहिए होता है। क्या चाहिए होता है? डीमैट अकाउंट चाहिए होता है, ठीक है। तो ये जो डीमैट अकाउंट खुलता है ये ब्रोकर्स के थ्रू ही खुलता है। तो ग्रो एक अगर बात करें ब्रोकिंग कंपनी है जिसमें आप अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हो, या जहां पर आप क्या कर सकते हो जिसके थ्रू आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो न्यूज में क्या है कि Groww to acquire India Bulls mutual fund for rupees 175 crore. Groww ने अनाउंस किया है कि वो इंडिया बुल्स के एमएफ, एमएफ का मतलब म्यूचुअल फंड्स, म्यूचुअल फंड जो है वो 175 करोड़ के म्यूचुअल फंड खरीदेगा किसके? इंडिया बुल्स के। तो on May 11, 2021 online investment platform Groww announce that it will be acquiring India Bulls mutual fund for a total consideration of rupees 175 crore. ठीक है, तो बस यही चीज याद रखनी है। The digital platform will acquire India Bulls asset management company and a trustee company of rupees 175 crore which include a cash equivalent component of rupees 100 crore. तो सीधी सीधी न्यूज है कि ग्रो एक स्टॉक एक्सचेंज की ब्रोकरेज फर्म है। क्या है ये? जो ब्रोकरेज फर्म होती है ना, इन्हें हम डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट बोलते हैं। इन्हें हम क्या बोलते हैं? डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट बोलते हैं फाइनेंशियल लैंग्वेज में। तो ये एक डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट है जो जो जनरली आपके, जिससे अगर बात कर लो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है या स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है, तो वो ग्रो ऐप आता है। इनका एक ग्रो ऐप है, आप उस ग्रो ऐप को डाउनलोड करिए प्ले स्टोर से और डायरेक्टली आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो मार्केट में। तो ये कंपनी है जिसने इंडिया बुल्स की, इंडिया बुल्स भी एक कंपनी है, जिसने इंडिया बुल्स की एक म्यूचुअल फंड जो कंपनी है उसके इंडिया बुल्स की जो म्यूचुअल फंड कंपनी है उसे अगर बात करें एक्वायर यानी खरीद लिया है 175 करोड़ में। ठीक है, तो एक बड़ी न्यूज है बिजनेस न्यूज में, और बिजनेस न्यूज से हमारे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसे आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। ये अमाउंट इंपॉर्टेंट है और कौन सी कंपनी को एक्वायर किया। ग्रो की अगर बात करें कि जो ग्रो के फाउंडर हैं उनका नाम है ललित किशोर और उसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है और ये 2016 में एस्टेब्लिश हुई थी। अब हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेज की। तो आज के इंपॉर्टेंट डेज क्या है? सिक्किम ने अभी हाल ही में अपना स्टेटहुड सेलिब्रेट किया 16 मई को। हर साल 16 मई को सिक्किम अपना स्टेट डे मनाती है और ये सिक्किम का फोर्टी फिफ्थ स्टेट डे है। कौन सा स्टेट डे है? फोर्टी फिफ्थ स्टेट डे डे है, जिसे उसने चिंतन भवन में सेलिब्रेट किया। ठीक है, the function was attended by governor Ganga Prasad. Sikkim के जो गवर्नर हैं उनका नाम गंगा प्रसाद है और सिक्किम के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम प्रेम सिंह तामंग है। क्या नाम है? प्रेम सिंह तामंग है। ठीक है, तो उन्होंने ये फंक्शन अटेंड किया और सोलह the sixteen day of May is being celebrated as the state day, the day when Sikkim became the twenty second state of India in 1975। 1975 में सिक्किम भारत का 22वां राज्य बना था और ये 16 मई को बना था। तो ये अगर बात करें ये इसका फोर्टी फिफ्थ स्टेट डे था। तो हर साल 16 मई को सिक्किम अपना डे मनाता है। तो क्वेश्चन यही बन सकते हैं कि कौन से नंबर का डे था? फोर्टी फिफ्थ स्टेट डे था, ट्वेंटी सेकंड स्टेट बना था 1975 में। वहाँ के जो गवर्नर है उनका नाम गंगा प्रसाद है और चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रेम सिंह तामंग है। ठीक है, और सिक्किम की कैपिटल गंगटोक है, गवर्नर गंगा प्रसाद है और चीफ मिनिस्टर प्रेम सिंह तमंग है। आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए have a nice day, thank you. अगर सेशन पसंद आया हो तो प्लीज सेशन को लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे अपने अगले सेशन में।